Hello dear students, how are you? कैसे हैं आप सब? अच्छे। अच्छा बताइए, क्या आप मैम को, स्कूल को मिस करते हो? यस, हम सब भी आपको बहुत मिस करते हैं। चलिए, आज का हमारा टॉपिक है स्वर। आज हम सीखेंगे स्वरों को हमने कैसे पढ़ना है और कैसे लिखना है। Now let us start. Speak with me. अ से अनार, अ से अनार, आ से आम, आ से आम, इ से इमली, इ से इमली, ई से ईख, ई से ईख, उ से उल्लू, उ से उल्लू, ऊ से ऊन, ऊ से ऊन, ऋ से ऋषि, ऋ से ऋषि, ए से एड़ी, ए से एड़ी, ऐ से ऐनक, ऐ से ऐनक, ओ से ओखली, ओ से ओखली, औ से औरत, औ से औरत, अंग से अंगूर, अंग से अंगूर, आहा आहा। अब हम स्वरों को लिखना सीखेंगे। सबसे पहले हम बनाएंगे अ। अ बनाने के लिए सबसे पहले बनाएंगे हम क, अगेन अ कर्व। अब इस कर्व को थोड़ा सा ऊपर तक लेके जाएंगे, then sleeping line, then standing line. अब इस स्टैंडिंग लाइन के ऊपर हम रूफ बनाएंगे। इस रूफ को सिर्फ आपने स्टैंडिंग लाइन के ऊपर बनाना है, पूरी रूफ नहीं बनानी है के ऊपर। इस तरह से अगर हम अ के ऊपर रूफ पूरी बनाएंगे तो ये हमारा रॉन्ग हो जाएगा। अ को हमने इस तरह से बनाना है, इसकी रूफ सिर्फ स्टैंडिंग लाइन के ऊपर बनानी है। नेक्स्ट इज आ।
आ बनाने के लिए भी हम पहले बनाएँगे कर्व, अगेन अ कर्व। अब इस कर्व को थोड़ा सा ऊपर तक लेके जाएँगे, then sleeping line, then standing line, again standing line, then roof. इसके ऊपर रूफ बना देंगे। दोनों स्टैंडिंग लाइन के ऊपर हमने इसकी रूफ बनानी है। क्या बन गया ये? आ। आ से आम। नेक्स्ट is ई। ई बनाने के लिए भी हम सबसे पहले small standing line, then curve, again a curve in opposite direction, then turn, और इसके ऊपर बना देंगे हम इसकी रूफ। ई को अगर हम इस तरह से बनाएँगे, इसको हम नीचे बॉटम लाइन से अगर हम इस तरह से नीचे तक निकालेंगे तो ये हमारा रॉन्ग हो जाएगा। ई को हमने बॉटम लाइन से नीचे नहीं निकालना। नेक्स्ट is ई। ई से ईख। ई बनाने के लिए भी हम सबसे पहले स्टैंडिंग लाइन लगाएँगे, then curve, again a curve in opposite direction, then turn, और इसके ऊपर इसकी रूफ बनाएँगे। Then next a curve. E, E से ईख, ई से ईख। नेक्स्ट is उ। उ से उल्लू। उ बनाने के लिए भी सबसे पहले हम बनाएँगे small curve, then again a curve, और इस कर्व को थोड़ा सा ऊपर ले जाएँगे और इसके ऊपर इसकी रूफ बना देंगे। उ। नेक्स्ट is ऊ। ऊ बनाने के लिए बनाएँगे हम small curve, again a curve, और इस कर्व को हम ऊपर तक ले जाएँगे, then इसकी टेल बना देंगे इस तरह से, और इसके ऊपर इसकी रूफ बना देंगे। ऊ, ऊ से ऊन। ऊ को अगर हम इस तरह से बनाएँगे, ऊ बनाया, then sleeping line, then standing line. अगर इस तरह से बनाएँगे तो ये हमारा रॉन्ग हो जाएगा। ऊ को हमने इस तरह से बनाना है। नेक्स्ट, नेक्स्ट is री। री बनाने के लिए सबसे पहले लगाएँगे हम स्टैंडिंग लाइन, then इसके सेंटर से वन स्लांट लाइन ऊपर, then next slant line नीचे, then sleeping line, standing line, then curve और इसके ऊपर लगाएंगे हम रूफ, इसकी रूफ बना देंगे। क्या बन गया ये? री। री से ऋषि। नेक्स्ट is a. ए से एड़ी। ए बनाने के लिए हम बनाएंगे small curve, then slant line और यहाँ से हम लेंगे और इसको यहाँ तक मिला देंगे और इसके ऊपर बनाएंगे इसकी रूफ। क्या बन गया ये? ए। ए की भी अब अगर हम ए को इस तरह से बनाते हैं, अगर यहाँ से ऐसे और ऐसे मिलाते हैं तो ये हमारा रॉन्ग हो जाएगा। ए को हमने इस तरह से बनाना है। नेक्स्ट ए। ए को बनाने के लिए भी बनाएंगे हम small curve, then slant line, then यहाँ से लेकर इसको यहाँ मिला देंगे और इसके बाद बनाएंगे हम इसकी मात्रा, यहाँ से ऐसे और यहाँ इसकी रूफ बना देंगे। ए, ऐसे ऐनक। नेक्स्ट is ओ। ओ से ओखली। ओ बनाने के लिए हम बनाएंगे small curve, again a curve और अब इस कर्व को हम ले जाएंगे थोड़ा सा ऊपर, then sleeping line, then standing line, again a standing line और इसकी लास्ट वाली स्टैंडिंग लाइन के ऊपर इसकी मात्रा बना देंगे इस तरह से और इसके ऊपर लगाएंगे हम स्लीपिंग लाइन या इसकी रूफ बना देंगे। ओ, ओ से ओखली। नेक्स्ट is ओ। ओ बनाने के लिए हम बनाएंगे small curve, again a curve और इस कर्व को हम थोड़ा सा ऊपर ले जाएंगे, then sleeping line, standing line, again a standing line. Next इसकी मात्रा, औ के ऊपर दो मात्राएं आएंगी इस तरह से और लास्ट वाली स्टैंडिंग लाइन के ऊपर इसकी दोनों मात्राएं आएंगी। अगर हम इसकी मात्रा इस तरह से बनाएंगे, लुक here, अगर हम इसकी मात्रा इस तरह से बनाते हैं, एक मात्रा इधर और एक मात्रा इधर, तो ये हमारा रॉन्ग हो जाएगा। हमने दोनों मात्राएं लास्ट वाली स्टैंडिंग लाइन के ऊपर बनानी है इस तरह से। ओ, ओ से औरत। नेक्स्ट is अंग। अंग बनाने के लिए भी हम बनाएंगे small curve, again a curve और इस कर्व को हम थोड़ा ऊपर तक ले जाएंगे, Then sleeping line, then standing line और फिर इसकी रूफ बना देंगे और इसके ऊपर लगा देंगे हम डॉट। क्या बन गया ये? अंग। अंग से अंगूर। Then last is हाँ हाँ बनाने के लिए हम बनाएंगे small curve, again a curve और इस कर्व को थोड़ा सा ऊपर तक ले जाएंगे। Then sleeping line, then standing line, फिर इसके ऊपर इसकी रूफ बना देंगे। Then two dot like this. क्या बन गया ये? हाँ। ओके बेटा, hope that you understand this video very well. Do practice of swar at home. Okay, goodbye.